Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 3। और क्वेश्चन नंबर क्या बोला है देखो, इस क्वेश्चन में बोला है diagonal AC and BD of a trapezium ABCD with AB parallel to CD sides intersect each other at a point O. क्या बोला है, हमारे पास एक ट्रेपीजियम दिया है और उस ट्रेपीजियम में उसके जो डायगोनल्स है AC और BD वो आपस में इंटरसेक्ट हो रहे हैं पॉइंट ओ पर, और उस ट्रेपीजियम की AB और ये जो CD साइड्स हैं ये दोनों पैरेलल है। सो हमें बोला है using a similarity criteria for two triangles, और इसमें बोला कि दो Triangles में क्या यूज करके, सिमिलरिटी क्राइटेरिया यूज करके हमें शो करना है कि O A upon O C equals to किसके है, O B upon O D के। ओके, तो पहले सॉल्यूशन शुरू करते हैं और सॉल्यूशन में सबसे पहले क्या आएगा बच्चों, गिवन। तो सबसे पहले गिवन में लिखते हैं क्या हमें गिवन है, जो जो हम हमें गिवन है उसको हम गिवन में लिख लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे पास क्या दिया है, ए बी सी डी एक ट्रेपिजियम दिया है और उसमें क्या है, ए बी पैरेलल है सी डी के। ओके, तो हमारे पास है A B C D is a trapezium, trapezium है इन विच, और उसमें क्या है, ए बी पैरेलल है सी डी के, A B is parallel to C D. Okay, और क्या बोला है, प्रूव करने के लिए बोला है, टू प्रूव, पहले इनको सिमिलर प्रूव करना है दो Triangles को। अब मैं बताती हूँ आपको कौन कौन से Triangles हैं। और टू प्रूव, क्या प्रूव करना है, O A upon O C equals to O B upon O D. Okay, तो इसके लिए अब हम प्रूफ देखेंगे। प्रूफ में हमारे पास सीधा बन रहा है प्रूफ, अब कंस्ट्रक्शन की जरूरत नहीं है। प्रूफ में देखो बच्चों ध्यान देना है, हमारे पास हमने वो ट्राइंगल लेने हैं जिनमें हमारे पास डायगोनल्स आ रहे हैं। सो, पहला ट्राइंगल मैं ले रही हूं ओ ए बी, ये वाला ट्राइंगल। हमें क्या आना चाहिए, हमारे पास ऐसा डायगोनल्स भी बाइसेक्ट होने चाहिए और वो जो दो साइड्स हमें, ये जो ए, ए बी और सी डी है, ये भी इन दो Triangles में आने चाहिए।
सो, सबसे पहले बोला है डायगोनल बाइसेक्ट कर रहे हैं ओ पे और दो साइड्स पैरेलल है ए बी और सी डी। तो अब हमें जो ट्राइंगल लेने हैं वो किस तरह से लेने हैं, ट्राइंगल वो वाले लेने हैं। देखो ये दो ट्राइंगल लेने हैं, इसमें क्या है ए बी, और ये वाला ट्राइंगल लेना है, इसमें क्या है सी डी। दोनों पैरेलल साइड्स Triangles में आ रही हैं और क्योंकि डायगोनल बाइसेक्ट कर रहे हैं तो ये आधे आधे पार्ट्स भी हमारे ट्राइंगल में ही लाई कर रहे हैं। ओ ए और ओ सी भी इसी में लाई कर रहा है, ओ बी और ओ डी भी इसमें लाई कर रहा है। तो कौन से ट्राइंगल लेंगे बच्चों हम? हम लेंगे triangle O A B and in triangle O C D. Okay, in triangle O A B and triangle O C D. याद रखना बच्चों, क्या बोला मैंने, हमें ऐसे दो ट्राइंगल लेने हैं जिनके बीच में ये हमारी पैरेलल साइड्स भी आए और जो डायगोनल बाइसेक्ट हो रहे हैं उनके आधे आधे पार्ट्स भी आए। तो इसलिए हमने ये दो ट्राइंगल ले लिए। ओके, अब देखो बच्चों, इसमें अगर ये दो Triangles हैं, सबसे पहले हमारे पास क्या क्या है। सबसे पहले देखो ये दोनों डायगोनल क्योंकि एक ओ पर ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं, तो जब दो ट्राइंगल जो है, दो ट्राइंगल की जो दो साइड्स है वो इंटरसेक्ट करती है, तो हमारे पास कैसे एंगल्स बनते हैं बच्चों, वर्टिकली ऑपोजिट। तो ये वाले एंगल हमारे पास आ गया angle A O B equals to angle C O D. तो हम लिख सकते हैं पहले angle A O B equals to angle C O D, और रीजन क्या आएगा बच्चों, vertically, vertically opposite angles. Okay, ये आ गया हमारे पास फर्स्ट पार्ट सिमिलरिटी के लिए। अब दूसरा कौन कौन सा है बच्चों, इधर देखो, ये ए और C, angle O A B equals to angle O C D, और ये कैसे एंगल, सॉरी सॉरी सॉरी, इस साइड वाला, और ये कैसे एंगल्स हैं बच्चों, ये हैं हमारे पास ऑल्टरनेट एंगल। कैसे ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बोल सकते हैं। सो लिख सकते हैं हम angle O A B equals to angle O C D, एक ही पॉइंट से शुरू करने हैं। ओके, कैसे एंगल आगे, ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट एंगल्स। ओके, और दूसरे बच्चों, अब दो क्राइटेरिया आ गए हमारे पास, अब तीसरा भी देख लेते हैं। तीसरे में कुछ बन रहा है और यस बन रहा है हमारे पास, क्योंकि जैसे ये ए और सी ये दो ऑल्टरनेट बन रहे हैं, वैसे ही हमारे पास बी और डी भी बन रहे हैं। ओके बच्चों, ये ध्यान देना, जो ट्राइंगल पहले लिया है उसके एंगल्स पहले लिखने हैं, जो ट्राइंगल बाद में है उसके बाद में लिखने हैं, इसलिए पहले मैं ये वाला लिख ली हूं।
ओके, सो एंगल कौन सा एंगल आ जाएगा बच्चों? Angle O B A, O से स्टार्ट करना है। Angle O B A equals to angle, अब यहां से कौन सा? एंगल ओ डी सी, और ये भी कैसे एंगल हैं? ऑल्टरनेट। ओके, ये भी ऑल्टरनेट ही एंगल्स हैं बच्चों। अगर ये ऑल्टरनेट है, देखो हमारे पास तीनों एंगल एंगल आगे, तो एक कौन सा क्राइटेरिया लग रहा है हमारे पास, किस क्राइटेरिया से ये, ये ट्राइंगल, दोनों ट्राइंगल सिमिलर है बच्चों, एंगल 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 एंगल, तो हम लिख सकते हैं therefore triangle O A B is, कौन क्या करना है हमें? सिमिलर करना है, कॉन्ग्रेंट नहीं करना है। सिमिलर टू किसके सिमिलर? ट्राइंगल ओ सी डी, और यहां लिख सकते हैं बाय कौन सा क्राइटेरिया लगा बच्चों? Angle angle, by angle angle criteria of किसका? क्राइटेरिया, क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी, क्योंकि हमने बता दिया कि दोनों ट्राइंगल में क्या है, सारे इनके तीनों एंगल्स इक्वल हैं। ओके, अब अगर ये सिमिलर हो गए हैं तो अब हमें कौन से पार्ट निकालने हैं इनके, इनके जो हमें प्रूव करने हैं बच्चों। सबसे पहले क्या होता है, जो ट्राइंगल हमें, जिन Triangles में हमें पार्ट्स जो प्रूव करने हैं उन Triangles को सिमिलर करना पड़ेगा। सिमिलर करने के बाद जब सिमिलरिटी क्राइटेरिया लग जाता है फिर जो पार्ट्स होते हैं उनको हम सीपीएसटी से निकालते हैं। सो, अब हमारे पास देखो क्या बच गया, एंगल्स, एंगल्स तो हमने सारे यूज कर लिए, अब हमारे पास बच गए आधे आधे पार्ट्स। तो कौन कौन से पार्ट्स हैं, पहले ए ओ, ओके, ए ओ अपॉन कौन सा बचा, ओ सी इक्वल्स टू, और दूसरा O B, O B upon O D. Okay, कौन सा, क्या, किस मेथड से हुआ ये, किस रीजन से हुआ, बाय सीपीएसटी। ये सीपीएसटी क्या होता है बच्चों, सीपीएसटी का मतलब होता है कॉरेस्पॉन्डिंग, ओके, कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ कौन से ट्राइंगल का, सिमिलर Triangles आर इक्वल।
Corresponding parts of similar triangles are equal बाद में हो जाता है, मतलब ये अंडरस्टूड होता है कि इक्वल होते हैं। तो सीपीएसटी का मतलब corresponding parts of similar triangle, और एक होता है हमारे पास सीपीसीटी, और सीपीसीटी लगता है किसमें, जिसमें हम कॉन्ग्रेंट करते हैं Triangles को। सो यही बच्चों हमें फाइंड आउट करना था। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया। आ, समझ आ गया बच्चों तो प्लीज प्रैक्टिस करना, क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चन हैं लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और Triangles का आपको पता ही है, Triangles के ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं घुमा फिरा के, तो अप, अप, पहले अपनी बुक तो अच्छी तरह से कर लेना, फिर एक्स्ट्रा क्वेश्चन तो आपको करने ही पड़ेंगे। सो प्लीज प्रैक्टिस करना इसको, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.